ThePrint के YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और ताज़ा अपडेट्स पाने के लिए बेल आइकन दबाएँ।
स्वागत है आपका PurePolitics में। गुजरात में जो नेतृत्व परिवर्तन हुआ उससे आखिरकार क्या संकेत मिलते हैं, खास करके BJP की पॉलिटिक्स को लेकर। तो अगर आप गुजरात के एक्सपेरिमेंट को देखें तो उससे दो संकेत, दो ट्रेंड बहुत साफ दिखते हैं। पहला ये कि BJP हाईकमान अपना जो एक्सपेरिमेंट था उस एक्सपेरिमेंट से आगे जाते हुए वापस जो इम्पोर्टेंट कास्ट है, जो कास्ट फैक्टर है और ख़ास करके जो प्रमुख जातियां हैं उनके नेतृत्व को राज्यों में मौका दे रहा है। और झारखंड के बाद एक तरह से BJP हाईकमान को ये महसूस हुआ कि उसने जो गलती की थी झारखंड में, उसके बाद से लगातार वो उन राज्यों में मुख्यमंत्री जहां पे बदले गए, चाहे वो कर्नाटक हो या फिर गुजरात हो या फिर उत्तराखंड हो, वहां पर जो प्रमुख जातियां हैं उनके नेतृत्व को मौका दिया गया। तो अब इससे आगे का संकेत क्या है? तो PurePolitics में हम बात करेंगे उन राज्यों की जहां पर नेतृत्व परिवर्तन की आशंकाएं से, आशंकाओं से वहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं उनका एक तरह से जो अमन चैन है और उनका जो जीना है एक तरह से हराम हो चुका है। तो क्या है BJP हाईकमान के इस फैसले के दूरगामी इफेक्ट और क्या है इसके आफ्टर इफेक्ट? तो शुरुआत करते हैं कि आखिर जो गुजरात का एक्सपेरिमेंट था, गुजरात में जिस तरह से भूपेंद्र पटेल की नियुक्ति हुई, अब उससे उन राज्यों में क्या होगा, खास करके हरियाणा, जहां पर इस समय किसानों का आंदोलन और जाट पॉलिटिक्स सबसे चरम पे है। और आपने देखा होगा कि किस तरह से करनाल में किसानों के साथ जो मुठभेड़ हुई और वहाँ पर जिस तरह का क्लैश है, और ख़ास करके हरियाणा के ढेर सारे इलाकों में BJP के मंत्रियों को घुसने नहीं दिया जा रहा है पिछले एक साल से। पंजाब में तो ये बदस्तूर जारी ही है, लेकिन चूंकि पंजाब में BJP की सरकार नहीं है, हरियाणा में BJP की सरकार है। तो सबसे पहले जो निशाने पर दो मुख्यमंत्री या कहें तीन मुख्यमंत्री इस समय निशाने पर हैं, वो हैं मनोहर लाल खट्टर, जो हरियाणा के मुख्यमंत्री हैं। खट्टर के साथ हिमाचल के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर, हालांकि जयराम ठाकुर वहाँ की डोमिनेंट कास्ट से हैं, लेकिन उनके बारे में हम विस्तार से बाद में बात करेंगे। और तीसरा है त्रिपुरा के मुख्यमंत्री बिप्लब देब, यंग मुख्यमंत्री और BJP की जो टर्न राउंड स्टोरी खास करके नॉर्थ ईस्ट में जिसकी शुरुआत त्रिपुरा से हुई, वहाँ पर जिस तरह के बगावत के हालात हैं तो वहाँ पे भी उनकी गद्दी भी जो है वो खतरे में है। लेकिन शुरुआत करते हैं हरियाणा से। अब हरियाणा की पॉलिटिक्स में पिछले दिनों में हुआ क्या है? अगर हरियाणा की पॉलिटिक्स को देखें, आज़ादी के बाद जब हरियाणा राज्य अस्तित्व में आया, वहाँ पर वहाँ की जो पॉलिटिक्स है मेजरली डोमिनेटेड जो रही है वो जाटों के द्वारा। अगर आप तिरपन साल के इतिहास में देखें तो तैंतीस चौंतीस साल जो है राज्य की कमान, जो मुख्यमंत्री का ताज है, वो जाटों के पास में रहा है। चाहे वो बंसीलाल हो या फिर ओम प्रकाश चौटाला हो या फिर देवीलाल हो, एक तरह से वहाँ पर जाटों का बोलबाला रहा है या फिर हुड्डा हो, जाट मुख्यमंत्री वहाँ पे चुने गए हैं। आ, सिर्फ आ, कुछ ऐसे मुख्यमंत्री हैं जो बहुत छोटे पीरियड के लिए मुख्यमंत्री रहे हैं। सिर्फ एक्सेप्शन के तौर पे भजन लाल का नाम ले सकते हैं कि नॉन जाट होते हुए भी वो राज्य के एक बड़े नेता रहे और 10 साल से ज़्यादा मुख्यमंत्री के पद पर रहे। लेकिन जो बाकी मुख्यमंत्री रहे हैं, जिसमें कि बी डी शर्मा हो, बनारसी दास गुप्ता हो, वो छोटे छोटे टर्म के लिए मुख्यमंत्री रहे हैं। एक्सेप्शन भजन लाल और मनोहर लाल खट्टर हैं। भजन लाल 10 साल तक राज किया और मनोहर लाल खट्टर अपनी दूसरी पारी में राज कर रहे हैं। तो हरियाणा की स्टोरी क्यों इस समय इंपॉर्टेंट हो जाती है, उस पर थोड़ा नज़र डालते हैं। BJP अगर देखें कि BJP का हरियाणा में जो ग्राफ रहा है, BJP हमेशा से हरियाणा में पिछलग्गू पार्टी के रूप में रही है, चाहे वो जनता दल का शासन रहा हो, देवीलाल का ज़माना रहा हो, ओम प्रकाश चौटाला का ज़माना रहा हो या फिर बंसीलाल का ज़माना रहा हो, BJP एक माइनर प्लेयर के तौर पे एसोसिएटेड रही है प्रमुख नेताओं के साथ में। 2005 के अगर विधानसभा चुनाव में देखें तो BJP मात्र 10 परसेंट का वोट शेयर BJP ने पाया था। लेकिन 2014 में नरेंद्र मोदी के वेव में जो सुनामी आई थी, उस पे चढ़कर BJP ने वहाँ पे अकेले दम पर सरकार बना ली। सारी जाट पॉलिटिक्स के जो नेता थे उनको किनारे कर दिया, हुड्डा धरे के धरे रह गए और तमाम जो नेता थे वो कहीं ना कहीं पिछवाड़े में चले गए और वहाँ पे BJP की सरकार बन गई। और BJP ने वहाँ पे एक स्मार्ट पॉलिटिक्स खेलते हुए नॉन जाट को, जो खत्री समुदाय से आते हैं, जो एक माइनॉरिटी कम्युनिटी है पंजाबी कम्युनिटी का, वहाँ से एक मुख्यमंत्री बना दिया मनोहर लाल खट्टर को। उस समय भी जो दावेदार थे वो जाट समुदाय से कैप्टन अभिमन्यु थे, ओम प्रकाश धनखड़ थे, ये सारे जाट के प्रमुख नेता थे जो BJP के कोटे से थे, जो मुख्यमंत्री पद के दावेदार थे। लेकिन BJP ने एक स्मार्ट पॉलिटिक्स खेली। BJP ने सोचा कि चूँकि हरियाणा में जाटों का डोमिनेंस रहा है तो वहाँ पे जो नॉन जाट कम्युनिटी है वो कहीं ना कहीं एक उसको पोलराइज करने के लिए, जिसमें कि ओबीसी, दलित जातियाँ हैं और ब्राह्मण हैं, ये सबको जाटों के खिलाफ जो उनका गुस्सा है उसको चैनलाइज किया जाए और उस स्ट्रैटेजी के तहत मनोहर लाल खट्टर की अपॉइंटमेंट हो गई थी। मनोहर लाल खट्टर वैसे स्वयंसेवक रहे और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से उनकी नज़दीकी रही, लेकिन हरियाणा की पॉलिटिक्स में उनका कोई खासा वजूद नहीं था। पहली पारी उनकी निकल गई नरेंद्र मोदी के नाम पर, और दूसरी जो पारी थी, दूसरी पारी में एक तरह से क्लीचेज आए, यानी कि उनको धक्का लगा। धक्का किस रूप में लगा कि 2019 का जो चुनाव था वहाँ पर जिस तरह से सर्जिकल स्ट्राइक, बालाकोट का जो सेंटिमेंट था, और चूँकि हरियाणा एक ऐसा राज्य है जहाँ से आर्मी में ढेर सारी तादाद में युवक जाते हैं, और जब वहाँ का कैंपेन हो रहा था तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस बात का जिक्र भी किया था। तो उन सब लहरों के बाद भी आ, उसका सहारा लेते हुए मनोहर लाल खट्टर जीत तो गए, लेकिन वो उस नंबर पे नहीं पहुंचे जहां पर उनको उम्मीद थी, क्योंकि जाटों ने खुलेआम उनका विरोध किया था और इसलिए मनोहर लाल खट्टर 40 सीट पर अटक गए, उन्हें दूसरी पार्टी का सहारा लेना पड़ा। दुष्यंत चौटाला की पार्टी जेजेपी के सहारे मनोहर लाल खट्टर सत्ता में आ गए। हरियाणा में 2019 का जो चुनाव हुआ था उसमें वो सत्ता में आ गए। लेकिन अब कहानी में तब्दीली क्या आई है, कहानी में टर्न अराउंड क्या है? कहानी में टर्न अराउंड है कि उसके बाद से जब तीन कृषि कानूनों को लेकर विरोध शुरू हुआ, आंदोलन शुरू हुआ, तो हरियाणा की, की जो लैंड ओनिंग कम्युनिटी है, जो जाट हैं, वो खुलकर BJP के विरोध में उस समय भी थे और वो BJP के विरोध में खुलकर आ गए और वो कृषि कानूनों का एक तरह से समर्थन कर रहे हैं। वो सारे किसान, जाट किसान जो हैं, इस समय हरियाणा के अलग अलग शहरों में आंदोलन कर रहे हैं। और वैसे मनोहर लाल खट्टर के लिए सबसे जो आराम की बात है या सबसे जिसको कहते हैं कि उनके पास एक लाइफलाइन है, वो लाइफलाइन सिर्फ ये है कि अभी वहाँ पे विधानसभा के चुनाव नहीं हैं और वो विधानसभा के चुनाव 2024 में होंगे, जब प्रधानमंत्री फिर से लोकसभा चुनाव का नेतृत्व कर रहे होंगे और उसके बाद उनका चुनाव होगा। तो उनके पास सिर्फ लाइफलाइन जो है वो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी का है। लेकिन प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी भी जानते हैं कि अगर उनकी पॉपुलैरिटी घटी और कास्ट जो बैरियर्स हैं वो जनता तभी कास्ट बैरियर को तोड़कर वोट देती है जब वहाँ पे इकोनॉमिक इशू, इन्फ्लेशन, अनएम्प्लॉयमेंट, ये सारे मुद्दे नहीं हों। लेकिन कोविड के बाद के दौर में क्या हुआ है कि हरियाणा में अनएम्प्लॉयमेंट की दर जो है सबसे ज़्यादा है, महंगाई है और जिस तरह से कोविड में लोगों की नौकरियां गई है, तो वो कहीं ना कहीं जनता कास्ट के आधार पर वोट करेगी। ये सबसे बड़ी चिंता है इस समय BJP हाईकमान की कि अगर जनता कास्ट लाइन पे वोट करेगी तो उसमें आप 26-27 परसेंट की आबादी जो जाटों की है उस आबादी को आप कैसे इग्नोर करेंगे, और वो अगर किसान जाट मिलकर BJP के खिलाफ वोट करेंगे, कहीं ना कहीं अगली विधानसभा चुनाव निकालना BJP के लिए मुश्किल हो जाएगा। ये BJP हाईकमान की पहली चिंता है और शायद ये मनोहर लाल खट्टर की भी चिंता है, क्योंकि अगर BJP हाईकमान इस लाइन पे सोचेगा तो खट्टर साहब की कुर्सी जो है, गद्दी जो है वो चली जाएगी, क्योंकि वहाँ पे जाटों को सेटिस्फाइड करने के लिए जाटों के बीच में से कोई नेता है उसका चुनाव करना पड़ेगा और वो कहीं ना कहीं BJP का जो पुराना एक्सपेरिमेंट था और जो अलग अलग पार्टियां करती रही है, जो कांग्रेस का जो ट्रेडिशनल वोट बैंक है वो जाट वोट बैंक है और हुड्डा उसके आधार पे 9 साल तक उन्होंने राज किया, तो BJP को कहीं ना कहीं उस कम्युनिटी को सेटिस्फाई करना होगा। तो खतरे की घंटी पहली घंटी हरियाणा में है। दूसरी घंटी कहाँ है? हिमाचल। हिमाचल में खतरे की घंटी क्या है? जयराम ठाकुर वैसे तो यंग है और युवा नेतृत्व पिछली बार जो विधानसभा चुनाव हुआ था उस समय वहाँ के जो चीफ मिनिस्टर प्रोजेक्ट किए गए थे धूमल साहब, प्रेम कुमार धूमल, जो पहले भी राज्य के मुख्यमंत्री थे, काफ़ी अनुभवी नेता थे, लेकिन वो अपनी सीट से विधानसभा चुनाव हार गए। ये अलग बात है कि कहानी ये हुई कि उन्हें हरा दिया गया है और BJP हाईकमान नहीं चाहता था, ये सारी कहानियाँ कॉन्स्पिरेसी थ्योरी हुई, लेकिन जयराम ठाकुर का चुनाव हुआ। अब हिमाचल में अगले साल का विधानसभा चुनाव है। वैसे तो वो उस मेजॉरिटी कम्युनिटी को लीड करते हैं, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि उनकी जो लीडरशिप है, उनकी लीडरशिप पर भी ढेर सारे सवाल उठ रहे हैं कि वो एक तरह से वैसे अगर आप देखें कि कोविड के मैनेजमेंट और ख़ास करके जिस तरह से वैक्सीनेशन हुआ, उसमें अभी पिछले हफ्ते ही प्रधानमंत्री ने उस कार्यक्रम में शिरकत की थी और उनकी वाहवाही हुई। लेकिन BJP हाईकमान जो बाईपोल हैं आने वाले, वहाँ पे कई सीटों के असेंबली सेगमेंट के बाईपोल हैं, एक लोकसभा का बाईपोल है, उन सबको देखते हुए वो एक तरह से फिर से रीथिंक कर रहा है कि क्या जयराम ठाकुर 2022 का जो विधानसभा चुनाव है उसको लीड कर पाने और ख़ास करके जीता पाने की आ, उनके पास कैपेबिलिटी है। तो दूसरे खतरे की घंटी जयराम ठाकुर के लिए। और तीसरे खतरे की घंटी त्रिपुरा में है, जहाँ पे बिप्लब देब यंग फेस जो BJP को सत्ता तक लेकर आए और वहाँ पे नॉर्थ ईस्ट में पहली बार कम्युनिस्टों के शासन काल को ख़त्म करके BJP सत्ता में आई, वहाँ पर भी जिस तरह से इनफाइटिंग है और जिस तरह से असंतोष है बिप्लब देब के खिलाफ, तो खतरे की घंटी बिप्लब देब के लिए भी है। तो ये सारे जो एक्सपेरिमेंट उन राज्यों में जहां पर पहला जो चुनाव है 2022 का और फिर 2023 का चुनाव, तो उन सारे मुख्यमंत्रियों के लिए खतरे की घंटी है जो 2022 का चुनाव फेस कर रहे हैं और उसके बाद 2023 का चुनाव फेस करेंगे, उसमें शिवराज सिंह चौहान भी हो सकते हैं और फिर 2024 मनोहर लाल खट्टर, चूंकि खट्टर के सामने जाटों का आंदोलन है, एक मेजॉरिटी कम्युनिटी उनके खिलाफ है, तो इसलिए खट्टर के खिलाफ भी खतरे की घंटी कभी भी बज सकती है। शंकर अर्निमेष, ThePrint. लेकिन आप हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही अपने कमेंट्स, अपने रिएक्शन लगातार हमें भेजते रहें।